Bihar में समय समय पर भाजपा की तरफ से Giriraj Singh को कमान दिया जाता है। एक बार फिर से Bihar भाजपा में Giriraj Singh को कमान दिया गया है और ये कमान Bihar में लगातार चल रहे उन मुद्दों को लेकर है और देश में चल रहे उन मुद्दों को लेकर है जिसमें कहीं ना कहीं सेकुलर पार्टियां भाजपा पर एग्रेसिव हो जाती हैं। पिछले दिनों रामनवमी के जुलूस को लेकर जो वाकया हुआ, कहीं ना कहीं उसमें Giriraj Singh की भूमिका अहमियत हो जाती है। उनका बयान बड़ा ही अहम हो जाता है। उनकी भूमिका इसलिए भी अहम हो जाती है कि भाजपा की तरफ से उन्हें बयान देने के लिए शायद अधिकृत कर दिया जाता हो। ये तमाम चीज़ें हैं। अब एक बार फिर से जहांगीरपुर की घटना हो या अन्य जगहों की घटना हो, उस घटना को लेकर जीतन राम मांझी ने जुलूस पर रोक लगाने की मांग कर दी तो Giriraj Singh ने भी खुले मुंह से जीतन राम मांझी को संदेश दे दिया है। एक बार फिर से जब सारे मामले हो रहे थे उसी दरमियान Giriraj Singh ने बयान दिया है कि तबाह और बर्बाद करने के नियत जिनके पास है वो जिन्ना के डीएनए वाले हैं, अब देश में नहीं चलेगा। भारत में हमारी जो टॉलरेंस है, टॉलरेंस की कोई परीक्षा ना ले। परीक्षा लेने का समय बीत रहा है। आज़ादी के बाद पाकिस्तान में हमारे मंदिर टूट गए, भारत के अंदर तीन लाख से आप तीन करोड़ हो गए, हमने गले लगाया, तीन हज़ार मस्जिदों से अब तीन लाख मस्जिद आपकी हो गई, फिर भी हमें कोई आपत्ति नहीं है। Giriraj Singh ने हमले को लेकर कहा कि जिस तरीके से असामाजिक तत्व के जो लोग हैं वो कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो कहीं से सही नहीं है और इसको कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि अगर देश में यानी भारत में जब जुलूस नहीं निकलेगा तो क्या अफगानिस्तान में जुलूस निकलेगा। Giriraj Singh के इस बयान के बाद एक बार फिर से Bihar में सियासी माहौल बदल रहा है। जीतन राम मांझी को करारा जवाब देने के बाद एक बार फिर से Giriraj Singh चर्चा में है। चर्चा में इसलिए कि लगातार भाजपा बैकफुट पर जा रही थी। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें भाजपा को लेकर लगातार जो बातें निकलकर सामने आती रही हैं उसमें कहीं ना कहीं Giriraj Singh के बयान को बड़ा अहमियत दिया जाता है। अब एक बार फिर से Giriraj Singh ने मोर्चा संभाल लिया है और नीतीश कुमार ने कल ही ये बयान दिया था कि Bihar में इस तरह का कुछ नहीं हो सकता है। हम लोग सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से देख रहे हैं, लोगों को सद्भाव के साथ रहना होगा और सभी लोगों को मिलजुल कर रहना होगा। ऐसे में Giriraj Singh का ये बयान कहीं ना कहीं एक बार फिर से सियासी तूल पकड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।